हाँ जी, कैसे हैं आप? आपका पेट कैसा है? आपके पेट का स्वास्थ्य तो अच्छा है ना? आज हम बात करने वाले हैं how the food you eat affects your gut, यानी हम जो खाते हैं वो हमारे guthealth पे, हमारे आंतों पे क्या प्रभाव डालता है, यह हम बात करने वाले हैं। आपने एक शब्द जरूर सुना होगा, गट फीलिंग। जो लोग कारपोरेट में बात काम करते हैं उन लोगों ने तो इस गट फीलिंग शब्द को सुना ही होगा। जब कोई लोग कोई काम कर रहे हैं तो बोलते हैं यार मुझे अच्छी गट फीलिंग आ रही है, या कोई लोग बोलते हैं मुझे गट फीलिंग नहीं आ रही है। तो गट फीलिंग आने के बाद लोग उस काम के लिए गो हेड करते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Samir Sharad Deshkar, मैं नागपुर शहर में रहता हूँ, atomy इंडिया में एज ए स्पेशल एजेंट करके कार्यरत हूँ। साथ ही साथ मैं पेंडुलम डाउजिंग का भी काम करता हूँ। पेंडुलम डाउजिंग से आपके सवालों के जवाब आपको मिल सकते हैं हाँ या ना में। जैसा आज हम बात करने वाले हैं कि गट्स के ऊपर में हमने जो खाना खाया वो क्या अफेक्ट किया, तो आपका guthealth कैसा है, अच्छा है क्या, क्या आपको और कोई सप्लीमेंट की जरूरत तो नहीं है आपके गट के बैक्टीरिया बढ़ाने को? इन सवालों के जवाब आप पेंडुलम डाउजिंग से पता कर सकते। साथ ही साथ आने वाले 10-15 दिनों में मैं एक, एक और एक अनाउंसमेंट करने वाला हूँ, एक थेरेपी जिसका नाम है रेफ्लॉक्सोलॉजी, उसकी भी मैं स्टडी कर रहा हूँ। रेफ्लॉक्सोलॉजी का भी मैं कोर्स कर रहा हूँ। तो रेफ्लॉक्सोलॉजी के थ्रू भी हम लोगों की बीमारियों के ऊपर कंट्रोल कर सकते, बीमारियों के ऊपर काम कर सकते, बीमारियों को दूर कर सकते। ये एक मेडिकल प्रोफेशनल है रेफ्लॉक्सोलॉजी, उसका भी मैं कोर्स कर रहा हूं। तो आपको रेफ्लॉक्सोलॉजी, साथ ही साथ atomy के प्रोडक्ट्स, साथ ही साथ पेंडुलम डाउजिंग का भी अनुभव आप मेरे से ले सकते हो। तो आज का विषय था जो हम खाना खाते हैं हमारे गट के ऊपर में उसका क्या अफेक्ट होता है। तो गट, हमारा जो गट है ये यहाँ होता है और ये हमारा ब्रेन, इसके बीच में रिलेशनशिप होता है, यानी एक संबंध होता है, उसको द gut brain axis कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उस रिलेशन को द gut brain axis कहा जाता है, एक्सिस के रूप में माना भी जाता है। गट और ब्रेन एक जटिल नेटवर्क से जुड़े होते हैं। हमारा गट यहां है, ब्रेन यहां है, तो ये डायरेक्ट तो ऐसा तो नहीं जुड़ सकता ना, ऐसे तो रिलेशन नहीं हो सकते दोनों में। तो एक जटिल नेटवर्क होता है, उस नेटवर्क के अंदर ये जुड़ा होता है, जिसके अंदर में क्या-क्या शामिल होते हैं, एक नर्व शामिल होती है, उसके साथ हार्मोन्स शामिल होते हैं और केमिकल मैसेंजर शामिल होते हैं। गट और ब्रेन के संबंधों के बीच, रिलेशनशिप के बीच जोड़ने के लिए इन दोनों को nerves, hormones and chemical messenger शामिल होते हैं।
जो एक दूसरे को संवाद साधने में मदद करते हैं। यानी ब्रेन का संवाद हमारे गट को जा भेजने को या गट का संवाद हमारे ब्रेन को भेजने को, जो मैसेज है वो भेजने का काम केमिकल मैसेंजर्स करते और एक दूसरे से एक जटिल नेटवर्क से जुड़े हुए होते हैं। हमारा जो आंत है, यहाँ जो हमारा गट बोले ना, ये जो गट है हमारा आंत है, ये न्यूरॉन्स का एक विशाल नेटवर्क होता है जिसे एंटेरिक नर्वस सिस्टम के रूप में भी जाना जाता है, जिसे अक्सर सेकंड ब्रेन के नाम से जाना जाता है। हमारा मेन ब्रेन तो यह है, लेकिन सेकंड ब्रेन हमारा guthealth, हमारा गट, हमारा गट सेकंड ब्रेन है। गट को सेकंड ब्रेन के नाम से जाना जाना जाता है। यह आंतों का तंत्रिका तंत्र, यह आंतों का तंत्रिका तंत्र यानी आंत के कार्य के कई पहलुओं को नियंत्रित करता है। हमारे आंत के जो कार्य होते हैं उसके अंदर कई पहलू होते हैं, उनको नियंत्रित करने का काम हमारा गट करता है। जैसे कि central nervous system, digestion, absorption and motility, motility यानी गतिशीलता को नियंत्रित करने का काम करता है। हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है हमारे आंत के अंदर में, वो डाइजेशन का काम करता है, एब्जॉर्प्शन का काम करता है और मोटिलिटी यानी गतिशीलता को नियंत्रित करने का काम करता है। इसके अलावा आंतों में हमारे जो आंत होते हैं, ये अंदर का जो आंत है, ये जो पेट के अंदर जो आंत होता है उसके अंदर में अरबों सूक्ष्म जीवों का घर है। अरबों अरबों सूक्ष्म जीवों का घर है जो आंत microbiome बनाते, जो सूक्ष्म जीव है वो आंत का microbiome बनाते। आंत microbiome न्यूरोट्रांसमीटर और अन्य सिग्नलिंग, सिग्नलिंग अणुओं का उत्पादन करके गट एंड ब्रेन एक्सिस को प्रभावित कर सकते। इन आंतों के जो बैक्टीरिया थे उनके अंदर में microbiome न्यूरोट्रांसमीटर और अन्य सिग्नलिंग अणुओं का उत्पादन होने से गट एंड ब्रेन एक्सिस को प्रभावित कर सकते, जो ब्रेन के कार्य और व्यवहार को प्रभावित कर सकते। अगर इन न्यूरो सेंटर्स के अंदर में या न्यूरोट्रांसमीटर के अंदर में कोई चेंजेस हो गए, गलत चीजें हो गई, तो हमारे ब्रेन को ये प्रभावित कर सकते। शोध से एक रिसर्च हुआ है, शोध से पता चला है कि गट microbiome में परिवर्तन से ब्रेन फंक्शन, हमारे दिमाग का फंक्शन, अगर हमारे microbiome के अंदर में कोई परिवर्तन हो जाता है, यहां कोई परिवर्तन हो गया तो हमारा जो ब्रेन है, ब्रेन फंक्शन एंड ब्रेन का बिहेवियर, हमारे ब्रेन का काम करने का तरीका और ब्रेन का जो बिहेवियर है परिवर्तन हो सकता है। इन दोनों में परिवर्तन हो सकता है। अगर यहां परिवर्तन हो जाता है, यहां चेंजेस हो जाते हैं तो। एक जानवरों में किए गए अध्ययनों से यह पता चला है कि गट microbiome में बदलाव के कारण anxiety like behaviour, cognitive function और यहां तक कि ब्रेन डेवलपमेंट को प्रभावित कर सकता है।
जानवरों में एक अध्ययन हुआ था, उसमें एंजाइटी का पता चला, कॉन्जिक्यूटिव फंक्शन का पता चला और ब्रेन डेवलपमेंट में भी प्रॉब्लम हो सकता है यह पता चला, क्योंकि हमारे guthealth अच्छी नहीं थी, गट के अंदर में बदलाव हो गया था। कॉन्जिक्यूटिव फंक्शन यानी क्या होता है? Resourcing, planning, problem solving and multitasking. अगर आप में से कोई ये वीडियो देख रहा है, उसको reasoning, reasoning, planning, problem solving और मल्टीटास्किंग की समस्या है, इट मींस उसके गट में कोई तो भी समस्या क्रिएट हो गई है, उसके गट की समस्या के कारण ही उसका ब्रेन यह काम नहीं कर पा रहा। इसके अलावा मनुष्यों में किए गए अध्ययनों से यह पता चला कि गट microbiome में बदलाव वेरियस ब्रेन डिसऑर्डर को जन्म देता है। अगर ये आपके गट microbiome है, यहां कोई बदलाव आ गया तो आपके ब्रेन के अंदर में वेरियस डिसऑर्डर को जन्म मिल सकता है, वेरियस डिसऑर्डर पैदा होते हैं। जैसा पहला डिसऑर्डर होता है एंजाइटी, दूसरा होता है आप डिप्रेशन में जा सकते हैं, तीसरा होता है autism spectrum disorder. Autism spectrum disorder normally बच्चों को ही होता है। यानी ऑटिज्म एक न्यूरोलॉजिकल और विकास संबंधी विकार है, डेवलपमेंट का विकार है। ऑटिज्म एक न्यूरोलॉजिकल और विकास संबंधी, डेवलपमेंट संबंधी विकार है, एक तरह की विकलांगता है, ये बीमारी नहीं बोल सकते, एक तरह की विकलांगता है। अन्य लोगों को क्या लगता है और महसूस करते उन्हें समझने में परेशानी होना, यानी दूसरों को क्या लगता है और क्या महसूस कर रहे हैं उसको समझने में परेशानी होती है। इसमें उन्हें अपने शब्दों को इशारों, चेहरे की अभिव्यक्तियों और स्पर्श के माध्यम से व्यक्त करने में भी कठिनाई होती है। जिसको भी ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर होता है उनको यह चीजों का सामना करना पड़ता है। और यह भी हमारे आंत, हमारे microbiome से संबंध है, क्योंकि microbiome और हमारा ब्रेन एक दूसरे से कनेक्टेड है। कैसे कनेक्टेड है ये मैंने पहले ही आपको बता दिया। तो क्या है आज का वीडियो? तो कुल मिलाकर गट एंड ब्रेन एक्सिस एक कॉम्प्लेक्स एंड डायनेमिक सिस्टम है। ये हमारा ब्रेन और ये हमारा गट, ये जो सिस्टम है यहां से लेके यहां तक एक तरह का कॉम्प्लेक्स और डायनेमिक सिस्टम है जो अलाउ करता है गट को ब्रेन से कम्युनिकेट करने में, हमारे गट को ब्रेन से कम्युनिकेट करने को और ब्रेन को हमारे गट से कम्युनिकेट करने में अलाउ करता है। गट माइक्रोम इस संचार में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। गट microbiome इस संचार में ब्रेन और गट के बीच में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और गट फंक्शन और microbiome संरचना में परिवर्तन से मस्तिष्क के कार्य और व्यवहार पर गहरा प्रभाव पड़ता है। किस चीज से? हमारा जो गट फंक्शन है और microbiome, गट के अंदर जो फंक्शन होता है, जो microbiome होते हैं, उसके संरचना में परिवर्तन, संरचना में अगर परिवर्तन हो जाता है तो हमारे कार्य या व्यवहार पे, ब्रेन के कार्य या व्यवहार पे प्रभाव पड़ सकता है, प्रभाव पड़ता है। तो फिर इस वीडियो को सुनकर या देखकर आपको नहीं लगता कि आपके आंतों के microbiome का ख्याल रखना चाहिए? सिर्फ दही खाने से अरबों सूक्ष्म जीवों का ख्याल रखा नहीं जा सकता ना। आप भी ये समझ रहे होंगे ना कि सिर्फ दही खाने से, इस वीडियो को देखकर आपको भी समझ में आ गया होगा, सिर्फ दही खाने से हमारे पेट के अंदर में, जो आंतों के अंदर में अरबों सूक्ष्म जीव है, उनका ख्याल रखा नहीं जा सकता। उसके लिए और कोई चीजों को अपनाना पड़ेगा और कोई सप्लीमेंट्स हमको लेने पड़ेंगे, क्योंकि ये अरबों सूक्ष्म जीव है ना हमारे आंतों के अंदर में, ये हमारे ब्रेन से भी कनेक्ट है। इसीलिए आपको लेना चाहिए atomy न्यूट्रास्यूटिकल मिक्स, लेना चाहिए नहीं, लेना ही होगा। आपके आंतों के सूक्ष्म जीवों का ख्याल रखना है तो आपको लेना होगा atomy न्यूट्रासिटी, न्यूट्रास्यूटिकल मिक्स, जो रखता है आपके आंत के microbiome का ख्याल, आपके आंत के microbiome का ख्याल, जिसके कारण आपके ब्रेन का भी ख्याल रखा जाता है। और atomy न्यूट्रास्यूटिकल मिक्स के एक पाउच, एक पाउच में 3 अरब सूक्ष्म जीव यानी अनुकूल बैक्टीरिया आपके पेट में पहुंचते। अगर atomy न्यूट्रास्यूटिकल मिक्स का अगर आप एक पाउच लेते तो 3 अरब सूक्ष्म जीव यानी अनुकूल बैक्टीरिया आपके पेट के अंदर पहुंचते, जो आपके microbiome का ख्याल रखते, microbiome का, microbiome में बदलाव होने से बचाते, जिसके कारण आपके ब्रेन का भी ख्याल रखता है। इसीलिए हमको atomy न्यूट्रास्यूटिकल मिक्स को लेना ही चाहिए, क्योंकि हमारा Atomy nutraceutical mix gut and brain axis का ख्याल रखता है, जो सिर्फ दही खाने से कभी नहीं हो सकता। सिर्फ दही खाने से आपके गट एंड ब्रेन एक्सिस का ख्याल रखा नहीं जा सकता। उसके लिए आपको आज ही लेना पड़ेगा atomy न्यूट्रास्यूटिकल मिक्स। तो आज आप इस वीडियो को देख के समझ चुके होंगे कि हमारा atomy न्यूट्रास्यूटिकल मिक्स कितना महत्वपूर्ण है और क्यों रोज हमें atomy न्यूट्रास्यूटिकल मिक्स का एक पाउच लेना चाहिए, क्योंकि atomy न्यूट्रास्यूटिकल मिक्स हम लेते हैं तो हमारे गट microbiome का ख्याल रखा जा सकता है। गट microbiome अच्छा रहेगा, जिसके कारण हमको ब्रेन की भी कोई समस्या नहीं होगी और अन्य बीमारियों से भी हम बच सकते हैं।
इसीलिए कह रहा हूं कि इस वीडियो को लोगों तक पहुंचाए ताकि लोगों को लोगों के रोगों से लड़ने में मदद हो, लोग अपने पेट का ख्याल रख सके, लोग अपने पेट के अंदर में जो microbiome है, जो सूक्ष्म जीव है, उनकी संख्या बढ़ा सके, ताकि उनका ब्रेन और गट के बीच में एक रिलेशन बने और वो रिलेशन ही उनकी अलग-अलग जो बीमारियां लोगों को होती है उनसे बचाने में उनको मदद करे। साथ ही साथ जिस किसी को भी पेंडुलम डाउजिंग करना है या atomy का कोई भी प्रोडक्ट लेना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है, सिर्फ एक फ़ोन घुमाने की ज़रूरत है, मुझसे बात कीजिए उस फ़ोन नंबर पे, ताकि आपको कौन सा प्रोडक्ट आपके health के लिए अच्छा है ये मैं आपको बता सकूं। साथ ही साथ पेंडुलम डाउजिंग के मदद से आपको यह भी बता सकूं कि आपको हीमोहिम कितने दिन लेना पड़ेगा, आपको अन्य प्रोडक्ट जो atomy के हो वो कितने दिन लेने पड़ेंगे, उसके डोज में आपके साथ डिसाइड कर सकूं। तो नमस्कार, फिर मिलेंगे इसी तरह के नए वीडियो में। जाते जाते इतना ही कहूँगा, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि लोगों के पास जानकारी पहुंच सके। नमस्कार, जय श्री राम, जय हिंद।